Hi friends, my name is Rajesh, welcome back to this new video. तो आज के इस tutorial में I am going to explain you कि कैसे मैंने canva का यूज़ करके ये cosmetic poster को डिज़ाइन किया है। So now without any further delay let's start the designing. But उससे पहले हम ये देख लेते हैं कि क्या-क्या एसेट्स रिक्वायर्ड हैं ओवरऑल इस पोस्ट को क्रिएट करने के लिए। As you can see here कि जो हम इमेज में यूज करने वाले हैं that is this one plastic cosmetic bottle. कैसे फाइंड आउट करते हैं, just go here in the element option और यहाँ पे आपको जस्ट इसको पेस्ट कर लेना है and enter it. Just photos में जाना है और यहाँ पे आपको बहुत सारी इस तरीके के फ़ोटोज़ मिल जाते हैं, but we have used this one as you can see, जिसको हमने यूज किया है इस पोस्ट को क्रिएट करने के लिए। ये जो आपको कोड्स हैं, जो नेम्स हैं, फॉन्ट है और ये HEXACODE है, ये हर एक चीज़ आपको मिल जाएगी। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक पीडीएफ लिंक है, जस्ट क्लिक ऑन that और आप उसे डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। और जो इसमें हमने फॉन्ट यूज किया है, as you can see here, हमने तीन फॉन्ट यूज किया है, that is Times New Roman, Montserrat and Montserrat semi bold. इसका कहाँ कहाँ कैसे कैसे यूज होगा वो हम पूरा एक्सप्लेन करने वाले हैं। एज you can see कि यहाँ पे जो दोनों फॉन्ट है, तीनों फॉन्ट फ्री फॉन्ट्स हैं जो कि ईजिली canva फ्री में भी यूज हो सकता है। एंड जो हम कलर यूज करने वाले हैं, अब एक चीज़ का आप देखना, कलर हमने हर एक पोस्ट में, अभी तक मैंने जितना पोस्ट डिज़ाइन आपको बताया है, हर एक पोस्ट में लगभग लगभग हम इमेज से ही उठा रहे होते हैं उस कलर का, मतलब ओवरऑल डिज़ाइन का हम जो भी कलरिंग रखते हैं वो इस उसमें इमेज जो होता है मेन पार्ट होता है उसी से रिलेटेड हम रख रहे होते हैं। यहाँ पे भी सेम प्रोसेस फॉलो करके हम ये तीन कलर को फाइंड आउट किए हैं। Then elements जो हम यूज करेंगे, स्क्वायर, इसको कैसे सर्च करते हैं, जस्ट गो here और यहाँ पे आपको लाइन्स एंड शेप्स में ऑप्शन मिल जाता है स्क्वायर का। We have use this square और हमने यहाँ पे एक लाइन भी यूज किया है जो कि यहीं से लाइन मिल जाता है, जिसका हम यूज़ करेंगे इस ओवरऑल पोस्ट को क्रिएट करने के लिए। और इस लोगो को भी हमने यहीं से फाइंड आउट किया है। इसको फाइंड आउट करने के लिए just go into elements और यहाँ पे आप टाइप कर दो cosmetics. जैसे ही आप cosmetics लोगो टाइप करोगे, just go into the graphics और यहाँ पे बहुत सारे लोगो मिल जाते हैं, आप उन्हें यूज कर सकते हो। या अगर आप किसी क्लाइंट के लिए डिज़ाइन कर रहे हो तो आप उसके लोगोज़ को आप यूज़ करोगे इस टोटल ओवरऑल पोस्ट को क्रिएट करने के लिए। Now let's start the designing. Start करने के लिए सबसे पहले आप canva पे जाओ और यहाँ पे जो हम पोस्ट का टेम्पलेट्स का साइज़ यूज़ करने वाले हैं that is Instagram post size. Just click on this और क्लिक करने के बाद से कुछ इस तरीके से ब्लैंक पेज ओपन हो जाता है। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसको मैं प्रॉपर ब्रेकडाउन मेथड से एक्सप्लेन करने वाला हूं, क्योंकि अगर मैं इसको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ क्रिएट करने लगा it will take so much time, जो कि I hope कि टाइम आपके पास भी नहीं होगा, है ना। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले एक ब्लैंक पेज लिया हुआ था जो कि वही था, as you can see one zero one eight zero one zero eight zero pixel size की। और सबसे पहले हमने इसके बैकग्राउंड कलर को फिट कर लिया है, जो कि HEXACODE आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक पीडीएफ मिलेगी, उसे डाउनलोड कर सकते हो। जस्ट HEXACODE क्या है, यहाँ से कलर्स आप देख लो भाई, ये है F A F four F zero E B, इसका हमने यहाँ पे प्लेस किया हुआ है। देन हमने यहाँ पे जो यूज़ किया है that is this square shape. इसको स्क्वायर शेप को हमने रेक्टेंगल कुछ इस तरीके से आप इस तरीके से प्लेस करो, जस्ट टेक दिस। लेने के बाद से कुछ इसके कलर को सबसे पहले चेंज कर लो लाइक दिस, और जस्ट इंक्रीज इस साइज़, इंक्रीज साइज़, साइज़ को इंक्रीज करने के बाद से आपको क्या करना है, इसको आपको रोटेट कर लेना है यहाँ से जस्ट लाइक दिस। अब रोटेट करके आपको कॉर्नर से कॉर्नर को मिलाना है, तो it will take time I know, but अगर आप इसको थोड़ा बहुत पेशेंसली अगर आप करते हो तो आप बहुत ही ईजिली कॉर्नर से कॉर्नर को आप ज्वाइंट कर सकते हो। एज यू कैन सी कि मैंने थोड़ी ही देर में इसको कॉर्नर से कॉर्नर को मिला दिया। कॉर्नर से कॉर्नर मिलाने के बाद से आप इसको लॉक करना है। लॉक कैसे करना है, अदरवाइज़ अगर आप इस पर टेक्स्ट या अदर वर्क करोगे तो ये इधर से उधर रोटेट होता रहेगा, जिससे कि आपको काफ़ी प्रॉब्लम होगी। तो यहाँ पे इसको सेलेक्ट किए रहना है और यहाँ पे जाना है this one, as you can see this option that is lock the position. इसको आप लॉक कर दो। अब ये कितना भी आप रोटेट कर लो, इस पर आप कुछ भी लिखो, ये रोटेट नहीं होने वाला। सो, यहाँ तक क्रिएट करने के बाद से हमने क्या किया है, जस्ट इमेज को मिडिल में इस तरीके से प्लेस किया है। As you can see here, हमने जो इमेज लिया था उसको यहाँ पे प्लेस कर दिया है simply. Now we have written some summer cosmetics. इसको कैसे लिखा है, समर कॉस्म समर जो हमने लिखा है that is Times New Roman, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे दिस टाइम्स न्यू रोमन, और इसको हमने अपर केस में रखा है, मीन्स ऑल कैपिटल। और उसके बाद से हमने यहाँ पे कॉस्मेटिक्स लिखा है। कॉस्मेटिक्स जो लिखा है Montserrat semi bold, as you can see here, और इसको भी हमने अपर केस में रखा है। और इसके जस्ट आगे हमने एक इसको सूथिंग लुक देने के लिए, अच्छा लुक प्रोवाइड करने के लिए हमने लाइंस भी यूज किया हुआ है। और दिस इज़ द रीज़न जिसको मैं कह रहा था कि इसको लॉक करने से प्रॉफिट क्या है। जस्ट चेक दिस, अगर मैं इस लाइंस को लेता हूँ और अगर ये लॉक नहीं है, जैसे कि अगर मैं इसको अनलॉक कर देता हूँ और अगर मैं इसको प्लेस करूँ, देख रहे हो आप दिस वन, ये प्रॉब्लम्स आती है जिसकी की वजह से हमें इसको लॉक करना होता है। और लॉक करके आप यूज़ कर सकते हो इसको, आप कहीं पे भी प्लेस करो, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरीके से प्लेस करके अब इसको शॉर्ट कर दिया है हमने लेंथ को, और जिससे कि हमें काफ़ी अच्छा लुक मिलता है। मुझे तो काफ़ी पर्सनली पसंद है, आ, आपको अगर पसंद है तो please comment below. And then after हमने क्या किया है, यहाँ पे कुछ डिटेल्स इसको यूज़ किया है, डमी टेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया हुआ है मोंटसेराट में। अगर यहाँ पे कुछ इसके प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन लिखना हो तो आप लिख सकते हो, जिससे कि इस प्रोडक्ट में ओवरऑल क्या चीज़ है वो हाईलाइट हो सकता है। नेक्स्ट स्टेप में हमने क्या किया है, यहाँ पे कुछ इस तरीके से अप टू फिफ्टी परसेंट लिखा है। कैसे लिखा है इसको चेकआउट कर लेते हैं। अभी मैंने इसको ग्रुप किया हुआ है, just let me ungroup it, और यहाँ पे जाना है। This as you can see मैंने मोंटसेराट सेमी बोल्ड में हमने लिखा है फिफ्टी परसेंट ऑफ और इसको हमने बोल्ड रखा है, तो काफ़ी कूल लुक मिलता है। और अप टू को हमने मोंटसेराट सेमी बोल्ड सेम, और इसको हमने जैसे अगर अप टू आप लिखोगे, अगर मैं इसको डुप्लीकेट कर दूँ तो कुछ इस तरीके से होगा, right, something just like this, right. But हमने क्या किया है, इसको रोटेट कर दिया है नाइन्टी डिग्री और इसको हमने इस साइज़, इसके साइज़ का रखा है। कैसे रखा है, जस्ट मैं रूलर्स ऑन कर लेता हूँ। अगर आप मोबाइल यूज़ कर रहे हो तो उसमें आप स्क्वायर शेप यूज कर सकते हो। इसको मैंने कई सारे वीडियोस में एक्सप्लेन किया है, आई बटन में लिंक है, प्लीज़ चेकआउट that कि कैसे हम इस गाइड्स का मोबाइल में यूज करते हैं। सेम मैंने इसको आप देख सकते हो कि इसी के बराबर रखा है, जिससे कि हमें ओवरऑल एक पूरे पोस्ट में एक अलाइनमेंट मिलती है, एक, एक टाइपोग्राफी और हर एक चीज़ बेहतर फील और लुक प्रोवाइड करता है। सो, यहाँ पे अप टू फिफ्टी परसेंट इस तरीके से लिखने के बाद से हमने इस पार्ट को हाईलाइट करने के लिए क्या किया है, यहाँ पे एज यू कैन सी हमने एक शेप जो स्क्वायर शेप था, जस्ट गो हियर, और स्क्वायर शेप को इस तरीके से इसके हमने फील को ऑफ कर दिया है। यहाँ पे जाने के बाद से जस्ट कलर्स को नन कर दो। यहाँ पे जाओ बॉर्डर स्टाइल, ये this option border style, just click on this, और इसके बॉर्डर वेट को आपको इंक्रीज़ करना है, ना कि कॉर्नर राउंडिंग को। बॉर्डर वेट को कुछ इस तरीके से इंक्रीज़ कर लो और इसके कलर को यहीं से बॉर्डर कलर में चेंज कर दो, just like this. As you can see अभी तक हमारा कलर चेंज हो चुका है और इसको आप सॉर्ट कर सकते हो इस तरीके से, इसके एज को पकड़ के और प्रॉपरली प्लेस कर दिया है इस तरीके से। सो, ये था अभी तक का कि हमने कैसे यहाँ तक क्रिएट किया है। नाउ हमने क्या किया है, यहाँ पे सबसे पहले एक और फिर से स्क्वायर शेप लिया है, this one same square shape लेने के बाद से इसके कलर को हमने कुछ चेंज किया। आप चाहो तो इस इमेज को भी लॉक कर सकते हो, बट डोंट वरी, अगर नहीं लॉक करना है तो भी ठीक है। इसके बाद से हमने इस कलर को यहाँ से जाके चेंज किया हुआ है, जस्ट लाइक दिस, और समथिंग इस तरीके से हमने प्लेस किया हुआ है। प्लेस करने के बाद से यहाँ पे हमने लोगो भी लिखा है। यहाँ पे लोगो आप देखो कि लोगो हमने जो यूज़ किया है बहुत ही क्रिएटिवली यूज़ किया है, जिसके हमने बैकग्राउंड को कलर के बराबर हमने रखा है, जिससे कि एक ओवरऑल यहाँ पे कट जो होता है ना वो काफ़ी अच्छा फील लुक अच्छा प्रोवाइड करता है। जैसे कि मुझे मुझे काफ़ी पसंद है कि मतलब थोड़ी थोड़ी चीज़ों को ड्राइंग में, मतलब जो भी आप पोस्ट यूज करो उसमें थोड़ी थोड़ी चीज़ें करेक्शन करके आप चीज़ों को हाईलाइट करो और क्रिएटिव बनाओ। दिस वन यहाँ तक करने के बाद से हमने क्या किया है, यहाँ पे शॉप नाउ जो कि हमने कॉल टू एक्शन लिख लिया है। Call to action shop now किसमें लिखा है, मोंटसेराट सेमी बोल्ड में और बोल्ड रखा हुआ है। देन हमने वेबसाइट भी लिख दिया है जिससे कि कोई भी पर्सन चेकआउट कर सकता है। तो ये simple steps का यूज करके मैंने इस ओवरऑल पोस्ट को क्रिएट किया है। इसको कैसे डाउनलोड करते हैं, just go here in the share option और यहाँ पे डाउनलोड पे जाओ और इसको मैक्सिमम साइज़ पे आप इंक्रीज़ करो, जिससे कि ये ओवरऑल जो आपका पोस्ट है वो हाई क्वालिटी में आए और आप इसे कहीं पे भी यूज करो, ब्लरीनेस इफेक्ट ना आए। And just click on this, और जो भी पेज है आपका उस पेज को आप सेलेक्ट कर लो और just click on the download button, download हो जाता है। So this is all for this cosmetics post design. I hope guys कि आपको tutorial पसंद आया होगा और आपको इस tutorial से बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा please like this video and must subscribe my channel so that आने वाले वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। Till then I will be back with another video. See you, keep smiling.